अभी वही मुखिया जी हमारे साथ हैं जो कि समस्तीपुर ज़िले के रहने वाले हैं और इन्होंने Dream 11 से एक दफ़ा तैंतीस लाख रुपए, उसके बाद पाँच लाख रुपए और फिर एक साल के बाद आज दो करोड़ रुपए जीत लिया है। सच बात है मुखिया जी ये?
जी बिल्कुल सही बात है भैया।
यहाँ के करीब आकर के किस किस प्रकार से ये पैसा जीते थे? यहाँ पर आप देख सकते हैं कंप्लीटेड कॉन्टेस्ट है, उनचालीस रुपए।
देखिए एक करोड़ अंठावन लाख रुपया टैक्स काट के आया इसमें।
अच्छा एक करोड़ अंठावन लाख रुपए इसमें टैक्स काट करके आया है।
जी जी मदद करते रहते ये सारा पैसा हम फिर से गरीबों में मदद करेंगे।
फिर से गरीब का मदद अच्छा एक चीज़ बताइए, आप उप मुखिया हैं इस गांव, इस पंचायत के?
जी जी बिल्कुल।
जी।
तो सुनने में आता था कि पहले आप ही पैसा वगैरह लगाते थे, आप कितना पैसा जीते थे?
जी लगाते थे। दस हज़ार रुपया जीते।
तो दस हज़ार रुपये जो आप जीते थे वो किस काम में आपने उपयोग किया था? देखिए पंचायत वेब सीरीज आप सब लोगों ने देखी होगी, उसमें आपने देखा होगा कि कैसे प्रधान उप प्रधान जिन्हें हम मुखिया या उप मुखिया कहते हैं, उन लोगों की जोड़ी काफ़ी ज़्यादा धमाल मचाती है और उनकी जोड़ी की वजह से जो मूवी थी, जो वेब सीरीज थी, वो काफ़ी हिट होती है। अभी वैसी ही एक जोड़ी दिखा रहे हैं, हमारे साथ मुखिया जी हैं और उप मुखिया जी हैं। इन दोनों की जोड़ी ऐसी है कि इनके वजह से इनके पंचायत का खूब विकास होता है। कभी मुखिया जी तैंतीस लाख रुपए जीत जाते हैं, कभी मुखिया जी दो करोड़ रुपए, तो कभी पाँच लाख रुपए जीत जाते हैं। अभी वही मुखिया जी हमारे साथ हैं जो कि समस्तीपुर जिले के रहने वाले हैं और इन्होंने Dream 11 से एक दफ़ा तैंतीस लाख रुपए, उसके बाद पाँच लाख रुपए और फिर एक साल के बाद आज दो करोड़ रुपए जीत लिया है। सच बात है मुखिया जी ये?
जी बिल्कुल सही बात है भैया।
किस पंचायत के मुखिया हैं आप?
चांदचर मध्य पंचायत के।
समस्तीपुर जिले अंतर्गत ये आता है।
जी जी समस्तीपुर ज़िले के उजियारपुर प्रखंड के अंतर्गत।
एक चीज़ बताइए कि कितना पैसा लगाया था आपने पहली दफ़ा जिसमें आप तैंतीस लाख रुपए जीते थे?
उस समय तो कम में लगाए हुए थे उनचास रुपया लगाए थे।
उनचास रुपए लगा करके तैंतीस लाख रुपए जीता था आपने।
जी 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 बिल्कुल।
और पाँच लाख रुपए जो आप लगाए थे, पाँच लाख रुपए जो आप जीते थे, उसमें कितना पैसा आपने लगाया?
उसमें भी उनचास है लेकिन उसमें कम नीचे में थे छः सात नंबर पर थे इसलिए पाँच लाख जीते।
अच्छा, और अब जो जीता आपने पैसा, ये दो करोड़ रुपए, इसमें कितना पैसा आपने इन्वेस्ट किया था?
इसमें भी उस दिन हम लगभग एक हज़ार के आसपास लगाए हुए थे पूरे सब कंटेस्ट मिला के तो इसलिए उस दिन दो करोड़ दस लाख रुपया जीते।
अच्छा, दिखा सकते हैं वो स्क्रीनशॉट और किस तरीके से वो पैसा, वो धनराशि जो देखने के लिए शायद कोई इंसान तरसता हो, वो आज इनकी किस्मत बदल गई है। ज़रा इधर आ जाइए और Dream 11 ऐप ये खोल रहे हैं और ज़रा देखिए यहाँ के करीब आकर के किस किस प्रकार से ये पैसा जीते थे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कंप्लीटेड कॉन्टेस्ट है, उनचालीस रुपये।
देखिए एक करोड़ अंठावन लाख रुपया टैक्स काट के आया इसमें।
अच्छा, एक करोड़ अंठावन लाख रुपए इसमें टैक्स काट करके आया है।
जी जी।
और समझ जाइए कि मुखिया जी इसमें कभी उनचालीस रुपए, कभी उनचास रुपए, कभी पचास रुपए लगाते थे और इनकी किस्मत देखिए कि ये पंचायत के विकास में ये तमाम चीज़ खर्च करते थे, इस वजह से इन्होंने दो करोड़ की धनराशि जीती है। अच्छा, पिछली दफ़ा जब हम आए थे तो हमने देखा था कि वो तैंतीस लाख रुपए का आप वादा कर रहे थे कि आप पंचायत में दान करेंगे, सच बात है ये?
बिल्कुल सही बात है भैया।
और वो पैसा आपने दान किया पंचायत में, पंचायत के विकास में लगाया आपने।
जी जी बिल्कुल सब दान कर जी बिल्कुल विकास।
और ये जो अब दो करोड़ तैंतीस लाख रुपए, अब तो दो करोड़ के सामने अब छोटी राशि अब नज़र आ रही है, तो तैंतीस लाख रुपए तो आपने दान कर दिया था, तो ये दो करोड़ अब दान करेंगे या अपने विकास में लगाएंगे? कोई गलत बात नहीं होगी अगर वो आपका निजी धनराशि है, निजी पैसा है, आप अपने विकास में लगाएं, इसमें कोई दो राय नहीं होगा। तो अपने विकास में लगाएंगे या पंचायत के विकास में?
हम बच्चे से पंचायत के विकास चाहे गरीब गुरबा को मदद करते रहते ये सारा पैसा हम फिर से गरीबों में मदद करेंगे।
फिर से गरीब का मदद करना।
जी जी बिल्कुल।
अच्छा, एक कहानी हम सुन रहे थे आपकी कि आप गए थे मुखिया के यहाँ और मुखिया ने आपसे कुछ दुर्व्यवहार किया था, उनका व्यवहार आपको पसंद नहीं आया था। उस दिन आपने प्रण लिया था कि आप मुखिया बन करके दिखाएँगे। ये क्या कहानी थी ज़रा बताइए।
था एक बार आचरण बनाने के लिए गए थे, उनका व्यवहार था कि हम बैठे रहे एक दो घंटा, नहीं आए। इसलिए हम लोग चाहे कि युवा लोग को आना चाहिए, ताकि युवा में एनर्जेटिक है। हम लोग खुल के काम करते हैं ताकि लोगों को विकास हो सके।
अच्छा। अच्छा एक चीज़ बताइए, आप उप मुखिया हैं इस गाँव इस पंचायत के?
जी।
तो सुनने में आता था कि पहले आप ही पैसा वगैरह लगाते थे।
जी लगाते थे।
आप कितना पैसा जीते थे?
दस हज़ार रुपया जीते।
तो दस हज़ार रुपये जो आप जीते थे वो किस काम में आपने उपयोग किया था? वो
छोटा रकम था फिर खेले फिर हार गए इसलिए बंद कर दिए मुखिया जी मना भी कर
अच्छा। अच्छा मतलब गाय से दूह करके बछड़े को आपने पिला दिया वो पैसा।
जी जी।
अच्छा मुखिया जी जो ये पैसा जीतते हैं गांव के पंचायत के विकास में लगाते हैं तो क्या लगता है कि गांव के लोग काफ़ी खुश रहते होंगे?
बहुत खुश रहते हैं।
अभी कुछ समय पहले हमने देखा था कि गांव में आग लगी थी, पंचायत में आग लगी थी एक तरफ, और मुखिया जी वहाँ पर ये तमाम राशन वगैरह लेकर के पहुँचे थे। तो आने वाले आगामी चुनाव में आप उप मुखिया हैं, आपको गांव के बारे में सब कुछ पता रहता होगा, मुखिया जी को लगता है वोट करेंगे लोग अब?
जी निश्चित करेंगे।
और मुखिया जी सुनने में आ रहा था कि पूरे ज़िले में सबसे ज़्यादा वोट से जीतने वाले मुखिया आप हैं, कितने वोट से जीते थे?
जी बिल्कुल सही है। पच्चीस सौ वोट से जीते थे।
मतलब एक पंचायत के अंदर 2500 वोट से जीतना बहुत बड़ी बात होती है, और इस बार लगता है ये आंकड़ा और भी ज़्यादा बढ़ने वाला है।
ये तो महान जनताओं की सोच होगी।
अच्छा, आगे भी Dream 11 खेलेंगे या फिर अब इस चीज़ पे विराम लगेगा?
ऐसा ही लगा देते हैं उनसे एक आध सौ रुपया, वैसा थोड़ी के बात भैया।
मतलब एडिक्शन तो नहीं हुआ है ना कि भाई उसके बिना जी नहीं सकते हैं?
नहीं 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 ऐसा कोई बात नहीं, हम लोग पंचायत के विकास में लगे रहते हैं।
अच्छा एक चीज़ बताइए, जो दर्शक हमारे देख रहे हैं उनमें से भी सब लोग करीब करीब जो लोग आपको देख रहे हैं उनमें से ज़्यादातर लोग आ, ये Dream 11 वगैरह खेलते होंगे, तो उनको क्या संदेश दीजिएगा, कैसे वो जीत सकते हैं या कुछ टिप्स वगैरह देना चाहिएगा?
हम लोग चाहेंगे अच्छा नेक कार्य करें और विकास कार्य करें, हम लोग यही चाह रहे हैं।
देखिए ये विकास का कार्य करते हैं और उस पैसे को गरीब जनता के बीच में बांटते हैं, शायद इसीलिए ये बार बार जीतते हैं। और मुखिया जी का कहना है कि ये सब लक का बात है, ज़्यादातर तो किस्मत ही है इसमें।
जी बिल्कुल किस्मत की बात है।
देखिए ज़्यादातर ये किस्मत ही है, तो इसमें ज़्यादा अगर हाथ आजमाते हैं आप तो हो सकता है कि आप ज़्यादा नुकसान खुद का कर बैठें। बाकी आप क्या सोचते हैं मुखिया जी के बारे में, इनके दान दक्षिणा के बारे में, किस तरीके से ये जनता की मदद करते हैं, इन सब इन सब चीज़ों के बारे में आप क्या सोचते हैं, कमेंट सेक्शन में अपनी राय देना ना भूलें।